Hello friends, tax filing school के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, updated return अगर आप फाइल कर रहे हो, पूरा इनकम डिटेल भर दिया हुआ है और पार्ट बी एटीआई में जाएंगे तो यहाँ पर टैक्स लायबिलिटी हमें दिखाई देता है। हमारे केस में सिर्फ हजार रुपया दिखाई दे रहा है, आपके केस में हो सकता है कि टैक्स वगैरह इंटरेस्ट वगैरह और लगे तो ज्यादा अमाउंट यहाँ पर दिखाई दे सकता है। तो जो भी अमाउंट आपको यहाँ पर दिखाई देता है उसको आपको पे करना होता है। पे करने के बाद ही आप ITR फाइल कर सकते हो updated return के लिए। अब इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे हम पेमेंट कर सकते हैं updated return के लिए और कैसे उसका एंट्री करना है ताकि ITR हम आसानी से फाइल कर पाएं। काफी लोग इससे रिलेटेड सवाल पूछ रहे थे तो हमने सोचा एक वीडियो बना देते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि पेमेंट कैसे करना है। पेमेंट करने के लिए आपको इनकम टैक्स पोर्टल पर लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करते ही इस तरीके से डैशबोर्ड आ जाता है। ऊपर मेन्यू है, ई फाइल का ऑप्शन यहाँ दिया गया है, क्लिक करेंगे तो ड्रॉप डाउन आ जाता है। यहाँ नीचे e pay tax का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही e pay tax का पेज आ गया है। ऊपर राइट साइड में न्यू पेमेंट का बटन दिया गया है, इस पर क्लिक करिए। अब न्यू पेमेंट का पेज आ जाता है। यहाँ पर पहला ही बॉक्स है इनकम टैक्स का, जिसमें advance tax, self assessment tax जैसे पेमेंट किए जाते हैं। नीचे प्रोसीड का बटन है, इस पर क्लिक कर देना है। नया पेज आ जाता है। यहाँ पर सबसे पहले हमें असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करना है। 2023, 24, 22, 23 जो भी आपके लिए एप्लीकेबल होगा सेलेक्ट कर लीजिएगा। हम डेमो के लिए यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद टाइप ऑफ पेमेंट हमें यहाँ पर सेलेक्ट करना है। ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सेल्फ असेसमेंट टैक्स पहला वाला ऑप्शन है, इसको सेलेक्ट कर लेंगे और फिर नीचे कंटिन्यू का बटन है, इस पर क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही अब अमाउंट इंटर करने का पेज आ गया है। टैक्स वगैरह है, आप ऊपर टैक्स में डाल सकते हो, इंटरेस्ट का भी बॉक्स है। अगर late fees वगैरह है तो नीचे अदर्स में भी आप अमाउंट इंटर कर सकते हो। हमारे केस में टैक्स भी था, late fees भी था, तो दोनों का अमाउंट हमने यहाँ पर ही इंटर कर दिया हुआ है टैक्स वाले बॉक्स में। अब नीचे आएंगे स्क्रॉल करके तो यहाँ पर कंटिन्यू का बटन है, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही अब हमें पेमेंट किस तरीके से करना है उसका पेज दिखाई दे रहा है। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, net banking, debit card, pay at bank counter, RTGS, NEFT और यूपीआई का भी ऑप्शन है। हमारे केस में हम नेट बैंकिंग का इस्तेमाल करने वाले हैं तो नेट बैंकिंग सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद एसबीआई से पेमेंट करने वाले हैं तो वो बैंक हम सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद नीचे कंटिन्यू का बटन है, क्लिक कर देंगे। अब प्रीव्यू का पेज आ गया है। जो भी डिटेल हमने पिछले पेजों पर भरा हुआ था सारा कुछ यहाँ पर दिखाई देगा। एक बार आपको वेरीफाई कर लेना है, ध्यान देना कुछ भी गलत नहीं होना चाहिए, सही डिटेल आपको भरना है। उसके बाद नीचे जाएंगे तो यहाँ पर बटन है पे नाउ का, अभी तुरंत हम पे करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही टर्म कंडीशन का पॉपअप मैसेज आ गया है, पढ़ लीजिएगा। नीचे आखिरी में I agree का चेक बॉक्स है, क्लिक करिए और सबमिट टू बैंक का बटन है, इस पर क्लिक करिए। अब जो भी ऑप्शन आपने चुना होगा उस हिसाब से पेज आ जाएगा। जैसे कि हमने नेट बैंकिंग सेलेक्ट किया था एसबीआई का, तो उसका पेज आ गया है। अब आपने जो भी मेथड सेलेक्ट किया होगा उस हिसाब से पेमेंट कर दीजिएगा। जब पेमेंट कंप्लीट आपका हो जाएगा तो इस तरीके से आपको आखिरी में स्क्रीन आएगा। थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप समरी देख सकते हो, टैक्स पेयर का डिटेल है, उसके बाद पेमेंट का डिटेल भी दिया गया है। आखिरी में आपको डाउनलोड का बटन दिखाई देता है, इस पर क्लिक करके आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हो। ध्यान देना चालान आपको संभाल कर रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसी चालान पर आपको बीएसआर कोड, चालान नंबर, डेट और अमाउंट मिल जाता है, जिसको आपको ITR में भी भरना होता है। तो फिलहाल टैक्स पेमेंट हमने कर दिया हुआ है। अब हम चलते हैं excel utility में। अब पेमेंट होने के बाद आपको फिर से ITR फॉर्म में आ जाना है। यहाँ पर पार्ट बी एटीआई में टोटल टैक्स ड्यू यहाँ पर दिखाई दे रहा है और इस अमाउंट का पेमेंट हमने अब कर दिया हुआ है। लेकिन पेमेंट करना इनफ नहीं होता, जो भी पेमेंट हमने किया हुआ है उस चालान का हमें यहाँ पर एंट्री भी करना होता है। एंट्री करने के लिए आपको इस वाले रो में आना है, tax payment details only as per updated return, और यहाँ पर आप अपने चालान का एंट्री कर सकते हो। एंट्री करने का तरीका सेम है पहले जैसा ही, सिर्फ सेक्शन यहाँ पर चेंज हो गया है। सेक्शन 140 बी के तहत यहाँ पर हम एंट्री करते हैं। तो जल्दी से चालान का डिटेल हम भर देंगे। चालान का एंट्री जैसे ही हम ITR में करते हैं, जो टैक्स ड्यू हमें दिखाई दे रहा था वो अब गायब हो गया है और ऊपर देखिए tax paid under section 140 B, इसके सामने अमाउंट आ जाएगा जो भी आपने पेड किया हुआ था। अब आप आसानी से ITR फाइल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। updated return कैसे फाइल करना है, कैसे पूरा फॉर्म भरना है, कैसे अपलोड करना है, सारा डिटेल हमने एक वीडियो में कवर किया हुआ है। इनकेस आपको अगर कोई दिक्कत हो रहा है तो उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेकआउट कर लीजिएगा या स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा होगा, क्लिक करके चेकआउट कर सकते हो। डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। इस वीडियो में बस इतना, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक आप हंसते रहो, मुस्कुराते रहो। धन्यवाद।